दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी होती है रियल ऑथेंटिक आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट को लेकर जो कि संबंधित है B.Ed बनाम बीटीसी के मुद्दे के बारे में, B.Ed बनाम बीटीसी के फाइनल ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से, इसके अलावा और भी कई बड़ी लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारियों के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है B.Ed बनाम बीटीसी को लेकर। इस वक्त देश के अंदर B.Ed अभ्यर्थी या फिर बीटीसी अभ्यर्थी सभी सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तरफ नजर गड़ाए बैठे हुए हैं और इसी को लेकर मैं आप सभी के सामने दो सबसे बड़ी अपडेट देने वाला हूं इसी वीडियो के अंदर, तो वीडियो को पूरा अवश्य देखें। अगर बात की जाए B.Ed बनाम बीटीसी के बारे में तो ये जो केस है वो कहीं ना कहीं लाखों करोड़ों छात्रों के भविष्य को निर्धारित करेगा। B.Ed के साथ साथ बीटीसी को लेकर भी काफ़ी केस महत्वपूर्ण देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि बीटीसी छात्र ये तो चाहते हैं कि B.Ed को बाहर कर दिया जाए, लेकिन अगर बात की जाए B.Ed के अभ्यर्थियों के माध्यम से उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की है कि B.Ed को प्राइमरी से बाहर न किया जाए। दोनों की तरफ से अपनी अपने वकीलों की फौज उतारी गई, चाहे अगर बात की जाए बीटीसी या फिर अगर बात की जाए B.Ed की तरफ से, बड़े से बड़े अधिवक्ताओं की तरफ से बहस भी देखने के लिए मिली, रिटर्न सबमिशन भी दाखिल हुए। लेकिन अब इन सभी चीज़ों से ऊपर उठकर समय आ चुका है फाइनल ऑर्डर के बारे में, जिसको लेकर छात्रों की नींदें उड़ी हुई हैं और उसकी वजह अपने आप में है B.Ed बनाम बीटीसी का order. Supreme court of India के माध्यम से 12 जनवरी 2023 को इसका ऑर्डर मौखिक रूप से रिजर्व किया गया था, लेकिन रिटर्न में जो ऑर्डर देखने के लिए मिला था 20 तारीख तक रिजर्व किया गया था और 20 तारीख के बाद से अब 20 तारीख दोबारा आने वाली है। और इस लगभग ऑर्डर के अगर देखा जाए तो 30 दिनों का समय होने वाला है ऑर्डर को रिजर्व किए हुए। लेकिन अगर बात की जाए ऑर्डर के बारे में कब जारी होने वाला है, तो इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ताओं के माध्यम से जो कि ऑफिशियल हैं उनके माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिली है। उन्होंने बताया कि जिस तरीके से B.Ed बनाम बीटीसी के केस को सुना गया था, जस्टिस अनिरुद्ध बोस जी, इसके अलावा सुधांशु धूलिया जी के माध्यम से लगातार उन्हीं की बेंच अभी भी बैठ रही है। इसका मतलब ये है कि दोनों जज एक साथ हैं, जब अलग-अलग हो जाते हैं तो ऑर्डर में और भी ज़्यादा समय लगता है। ऐसे में उनके माध्यम से ये भी जानकारी देखने के लिए मिली है कि B.Ed बनाम बीटीसी के ऑर्डर को लेकर, जिसमें उन्होंने जानकारी दी कि ऑर्डर को लेकर दो तरीके से ऑर्डर सुनाए जाते हैं आमतौर पर। एक ऑर्डर होता है जब जजेस के माध्यम से फिजिकल रूप में कोर्ट के अंदर बैठकर दोनों पार्टियों के सामने अपना फैसला सुनाया जाता है, जो केस का ऑपरेटिव पार्ट होता है उसको पढ़कर सुनाया जाता है।
दूसरा तरीका देखने के लिए मिलता है कि ऑर्डर को सीधा वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाता है और वेबसाइट पे अपलोड करने के बाद में आपको जानकारी मिल जाती है कि किसके पक्ष में फैसला आया, बीएड या बीटीसी के पक्ष में। लेकिन अधिवक्ताओं के माध्यम से जानकारी देखने के लिए मिली है कि इस केस को लेकर रजिस्ट्री की माने तो उनका कहना यह है कि इस ऑर्डर को फिजिकल रूप से कोर्ट के माध्यम से ऑर्डर को सुनाया जाएगा, क्योंकि इसके अंदर एक से एक बड़े वकील, इसके अलावा अधिवक्ता देखने के लिए मिलते हैं। साथ ही सरकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, एनसीटी और भी तमाम ऐसी बॉडी हैं जो कि कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत बड़ी हैं। इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कोर्ट के माध्यम से फिजिकल रूप में इस ऑर्डर को सुनाया जाएगा। लेकिन अगर बात की जाए तारीख के बारे में तो वो ये कहते हैं कि अभी किसी एक तारीख को बता पाना संभव नहीं है, क्योंकि जो मेन तारीख होती है वो जजेस को ही पता होगी और या फिर रजिस्ट्री को पता चलेगी, और रजिस्ट्री को तभी पता चलेगी जब जजेस के माध्यम से कहा जाएगा कि बीएड बनाम बीटीसी के केस को लेकर हम फैसला सुनाने वाले हैं और इसको लिस्ट कर दिया जाए अगले 24 घंटे के अंदर, तब रजिस्ट्री को पता चलता है। मतलब कि रजिस्ट्री को भी 24 घंटे पहले ही जानकारी मिल पाती है कि बीएड बनाम बीटीसी का ऑर्डर कब आने वाला है। तो वर्तमान में जो इन शॉर्ट मामला देखने के लिए मिलता है वो ये है कि आने वाले एक हफ्ते के अंदर बीएड बनाम बीटीसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से अपना ऑर्डर जारी कर दिया जाएगा। ये हफ्ता तो निकल चुका है आप सभी के सामने, आज फ्राइडे है और आज तो ऑर्डर आएगा नहीं, कल सैटरडे और उसके बाद संडे। तो इसके बाद में जो आने वाले पाँच दिन आप सभी को वर्किंग डे देखने के लिए मिलेंगे, मंडे से लेकर अगर बात की जाए तो यहाँ पे फ्राइडे तक आप सभी के सामने ऑर्डर आने की बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। हालांकि जो मेन तारीखें होंगी वो जजेस को ही पता चलेंगी, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा, लेकिन 24 घंटे पहले रजिस्ट्री के माध्यम से जानकारी दे दी जाएगी कि बीएड बनाम बीटीसी को लेकर फाइनल ऑर्डर कब सुनाया जा रहा है। और ऐसा भी हो सकता है कि अगले सप्ताह भी इसका ऑर्डर ना सुनाया जाए, इसके बाद 2-3 दिन आगे और बढ़ जाएं, क्योंकि ये विशेष परिस्थिति के अंदर ऐसा देखने के लिए मिलता है। लेकिन जो उम्मीदें हैं वो यही हैं कि आने वाले एक हफ्ते के अंदर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई ना कोई आपको हलचल देखने के लिए मिल सकती है बीएड बनाम बीटीसी को लेकर, जिसके संबंध में छात्रों की नींदें उड़ी हुई हैं। जो भी अपडेट रहेगी मैं आप सभी को देता रहूंगा। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT एग्जाम के बारे में। यहाँ से कार्यक्रम घोषित किया गया है जिसके अंदर TGT PGT की परीक्षा की तारीखों के संबंध में ऑफिशियल नोटिस जारी करते हुए एग्जाम डेट घोषणा की गई है। जैसा कि दोस्तों आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात की जाए एग्जामिनेशन शेड्यूल के माध्यम से जानकारी आप सभी के सामने लिखी है, यहाँ पे डेट, इसके अलावा टाइम, शिफ्ट लिखी हुई है, इसके अलावा एडवर्टीजमेंट नंबर, पोस्ट का कोड लिखा हुआ है। साथ ही अगर बात की जाए पोस्ट का नेम भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जिसके अंदर जो एग्जाम है वो स्टार्ट हो जाएंगे 18/3/2023 से। 18/3 का मतलब मार्च लिखा हुआ है, गलती से थंबनेल अप्रैल की लगी हुई है, लेकिन अप्रैल और मार्च का थोड़ा कंफ्यूजन हुआ है, वो मैं बाद में ठीक करवा दूंगा। मुद्दे पे आते हैं। मुद्दा यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात की जाए 19 तारीख से 19/3/2023 संडे से यहाँ से पीजीटी के एग्जाम देखने के लिए मिलेगी, जिसके बारे में जानकारी यहाँ पे लिखी हुई है। ये एडवर्टीजमेंट नंबर 33, 34, 35 और 36 के संबंध में करवाया जाएगा।
ये जो नोटिफिकेशन जारी किया गया वो आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाएगा। Government of NCTE of Delhi के माध्यम से जारी किया जाता है। 16 फरवरी 2023 की तारीख में उनके माध्यम से होने वाली परीक्षाओं को लेकर जो एग्जाम डेट है वो अनाउंसमेंट कर दी गई है 18, 19, 24, 25 और 26 मार्च 2023 के संबंध में। यहाँ पे आप सभी को 19 तारीख को देखने के लिए मिलेगी, पीजीटी के एग्जाम होंगे। इसी के साथ अगर बात की जाए 24 तारीख को तो यहाँ पे भी आपके सामने पीजीटी के एग्जाम देखने के लिए मिलेंगे। इसी तरीके से अगर बात की जाए 25 तीन 2023 को तो यहाँ पे टीजीटी कंप्यूटर साइंस का आपको एग्जाम देखने के लिए मिलेगा। इसी तरीके से 26 तीन 2023 की अगर बात की जाए तो और भी कुछ एग्जाम है जो कि यहाँ पे लगे हुए हैं। तो डी डबल एस बी के माध्यम से होने वाली TGT PGT को लेकर जो एग्जाम डेट है वो घोषित कर दी गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर सकते हैं। बात कर लेते हैं यूपी के बेसिक शिक्षा विभाग के माध्यम से एक नई भर्ती को लेकर विज्ञापन जारी किया गया है, जिसके बारे में जानकारी आप सभी को यहां से देखने के लिए मिल जाएगी। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कौशाम्बी की तरफ से जारी होता है। ये नोटिफिकेशन आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, तमाम उन शासन आदेशों को ध्यान में रखते हुए जो ऊपर लिखे हुए हैं, लेकिन काम की बात आपको नीचे देखने के लिए मिल जाएगी। जैसा कि यहाँ पे लिखा है कि कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कौशाम्बी जिला संवहन एमडीएम तथा कंप्यूटर ऑपरेटर रिक्त पद पर नियुक्ति संविदा के आधार पर किए जाने को लेकर विवरण अनुसार योग्य अभ्यर्थियों के समस्त शैक्षिक व प्रशिक्षण जो अनुभव प्रमाण पत्रों की जानकारी है वो आपको स्वप्रमाणित करते हुए आवेदन पत्र निर्धारित प्रारूप के अंदर भेजना पड़ेगा, जैसा कि नीचे दिया गया है। 10 तीन 2023 तक, मतलब कि 10 मार्च तक आप सभी को यहाँ पे इसके लिए आवेदन करने का मौका मिलेगा। यहाँ पे आपको एक एक पद देखने के लिए मिलेगा, जिला संवहन। इसके अलावा अगर बात की जाए कंप्यूटर ऑपरेटर के बारे में, 25 से लेकर 40 वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए यहाँ पे आप सभी के पास में कंप्यूटर एप्लीकेशन डिप्लोमा होना चाहिए, डाटा एंट्री प्रोसेसिंग कार्य में कम से कम आप सभी के पास एक साल का अनुभव और अंग्रेजी तथा हिंदी की टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए। इसी तरीके से अगर बात की जाए जिला संवहन के बारे में तो यहाँ पे जानकारी लिखी है कि प्रथम वरीयता एमबीए वालों को दी जाएगी, जिसके बारे में जानकारी लिखी हुई है। एक साल का संविदा के आधार पर देखने के लिए मिलेगा। वेतन यहाँ पे अगर बात की जाए तो उनतीस हज़ार दो सौ बयासी देखने के लिए मिलेगा। कंप्यूटर ऑपरेटर को चौदह हज़ार छः सौ इकतालीस होगा। और इसी तरीके से नीचे जानकारी और भी देखें कैसे आप सभी को आवेदन करना है, कैसे आपको फॉर्म को भरना है। ज़्यादा जानकारी के लिए इस नोटिफिकेशन को पढ़ लें। किसी भी समाचार पत्र के अंदर जाएंगे तो आपको मिल जाएगा, वहां से भी आप सभी चेक कर सकते हैं। कल के समाचार पत्र या आज के समाचार पत्र दोनों को चेक कर लीजिएगा, आपको किसी न किसी में तो मिल ही जाएगा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.